तो हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस नए विडियो में दोस्तों इस विडियो में बताएंगे कि आप लोग को Siber Cafe के लिए Best Printer कौन सा रहेगा और आपको कौन सा Printer लेना चाहिए दोस्तों अगर आप एक cyber cafe का काम करते हैं या फिर आप अगर एक jerox photocopy का दुकान खोलना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको सस्ते से सस्ते और बढ़िया से बढ़िया प्रिंटर में दिखाऊंगा आपको इसी वीडियो में तो यहाँ पर दोस्तों मैं सभी चीज आप लोग को google chrome browser में खोल के दिखाने वाला हूँ जिसमें दोस्तों आपको total function यहाँ पर मिल जाएगा तो जैसे ही दोस्तों आप लोग अगर google पे search करेंगे printer तो आप लोग के सामने कुछ इस तरह से सभी printer का आप लोग को photo देखने को मिल लियागा और यहाँ पे काफी तरह के दोस्तों printer है तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा कि कौन सा printer हमको लेना चाहिए जो कि हमारा परस्नल यूज के लिए बिल्कुल सही रहेगा या तो फिर swap यूज के लिए बिल्कुल सही रहेगा यूँकि दोस्तों जब भी हम लोग कोई नया नया चीज खरिदते हैं तो उसके बारे में कुछ हमको जैदा जानकारी नहीं रहता है लेकिन दोस्तों मैं printer लगभग दो प्रिंटर यूज कर रहा हूं लगभग दो सालों से और दोस्तों मैं printer के बारे में आपको अच्छे तरीके से बता सकूंगा कि आपको कौन सा printer लेना चाहिए आपने ज़रुत के हिसाब से थोड़ा बहुत दोस्तों जे रख सोता है फोटो भी निकालना पड़ता है और अधार कार्ड ओगरा प्रिंट करना पड़ता है और छोटा बड़ा फोटो भी निकालना पड़ता है तो दोस्तों उसके लिए कौन ज़्यादा चल रहा है तो यहां पे हम L3250 को सर्च कर लेते हैं और यहां से हम इंटर में क्लिक कर देते हैं तो जैसे ही दोस्तों आप लोग यहां पे सर्च करेंगे तो सबसे पहले आपको एक Amazon का लिंक मिलेगा और इसमें 14,289 रुपया लगभग यहां पे दिखा रहा है जो कि Wi-Fi प्रिंटर है एकशन का L3250 तो अगर दोस्तों आपका नॉर्मल यूज है तो आप एकशन का प्रिंटर ले सकते हैं यहां पे दोस्तों आप आप लोग को बताऊंगा कि आप लोग अगर ओनलाइन लेते हैं आप लोग को कौन सा साइट से लेना चाहिए जहां पे आप लोग को विल्कुल सस्ते रेट में मिल जाएगा तो यहां पे दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं अगर आप नॉर्मल यूज के लिए ओल इन वन प्रिंटर लेना चाहते हैं तो आप एप्सन का L 3250 ले सकते हैं दोस्तों यह नॉर्मल वर्क में काफी अच्छा काम करता है और इसमें आपका सभी काम हो जाएगा जैसे कि पासपोर्ट साइज का फोटो प्रिंट करना है या फिर दोस्तों अधार कार्ड प्रिं तो इस तरह से आप लोग के सामने कुछ इंटरफेस दिखाई देगा तो यहां पर आप लोग चेक किजिएगा कि कौन सा साइट में हमको सबसे कम रेट में मिल रहा है तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों सबसे पहले इतना साइट जो आया है गूगल की तरफ से सभी दोस साइट है आप इससे भी ओडर कर सकते हैं और आपका यह हम मतलब पे ओन डिलिवरी भी एवी लेबर रहता है अगर फिरी डिलिवरी दोस्तों रहता है और पलस में पे ओन डिलिवरी रहता है जब आपका प्रिंटर आपके घर पे आ जाएगा तो आप लोग को पैमेंट करन है मतलब online payment दोस्तों आपको नहीं करना है cash में payment करना है जब आपका product घर पर deliver होगा तो आपको एक काम करना है तो आप कोई कोई भी site से जो भी आपको सही लगे उससे कर सकते हैं दोस्तों और आप ध्यान दिजेगा जब भी आप online कीजिए तो यहाँ पर काफी तरह के fake website भी आते हैं तो आप लोग को नहीं करना है यहाँ पर जो एक दो जो हमारा जाड़ा फेमस है वो है Amazon Flipcard तो दोस्तों आप एसर में जाके बिल्कुल आराम से आप अपना printer order कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर इससे आपका सारा काम हो जाएगा जैसे कि jerogs भी हो जाएगा photo print भी हो जाएगा उसके बाद अधार card भी print हो जाएगा pen card और कई तरह के दोस्तों card को आप बिल्कुल असानी से इसमें print कर सकते हैं तो यह हो गया दोस्तों normal use के लिए लेकिन अगर हमको heavy use में लेना है तो हम क्या लेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सर्च कर लिजेगा printer heavy use तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप लोग को यहाँ से देख लीजे सारे printer आ चुके हैं यहाँ पे दोस्तों देखिये सबसे पहले यहाँ पे HP का laserjet printer है यह दोस्तों काफी मतलब समझ लिए कि हाय स्पीड वाला प्रिंटर है लेकिन दोस्तों यह लेजर प्रिंटर है और यह टोटल जो सो 20,000 में 705 उर्पिया दिखा रहा है दोस्तों यह heavy use printer है इसमें श्रिफ आपका black ही print out होगा और आपका jerogs हो जाएगा और scan भी हो जाएगा तो आप लोग यह printer ले सकते हैं heavy use के लिए लेकिन यह श्रिफ black and white होगा अगर आप लोग ज्यादा ज्रोग से या तो print out निकालना है तो आप HP का यह वाला printer ले सकते हैं दोस्तों HP laser MFV 1118 FN देवलू तो दोस्तों आप इस printer को ले सकते हैं और अगर आप लोग को साधी card के लिए butter paper print करना है तो फिर आप लोग को कौन सा printer लेना चाहिए तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर search करना है देख लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर search कर लेना है दोस्तों Canon का Canon का दोस्तों printer काफी अच्छा होता है आप लोग Canon का printer ले सकते हैं यहां पर देखिए Canon का मैं LBP 3630B printer सर्च कर लेता हूं तो यहां पर दोस्तों हम यह देखिए printer को select कर लिए हैं अभी हम यहां पर swapping में क्लिक करेंगे और swapping में क्लिक करने के बाद दोस्तों यह हमारा printer है यहां पर दोस्तों अलग-अलग website में अलग-अलग price है तो आप अपने हिसाब से देख लिजेगा कि कौन से genuine website में और सही price आपको मिल रहा है दोस्तों अगर आपको यह new लेना है तो यहां पर देख लिजे आप इस site से order कर दिजे बिल्कुल बिंदास कर देना आप लोग कोई भी इसमें problem नहीं आएगा मोगली का जो site होता है दोस्तों आप इससे कर सकते है free delivery और payment दोस्तों आपको pay on delivery करना है अनि कि जब product आपको आ जाएगा तो आपको payment करना है ना कि online payment करना है तो यहां पर देख लिजे दोस्तों इस नॉर्मल यूज के लिए सही है इसमें सिर्फ print out ही होता है आप butter paper का print out बिल्कुल अराम से इसमें निकाल सकते है या तो फिर दोस्तों आप लोगो कोई और print out निकालना है तो black and white में काफी अच्छा quality होता है laser printer का तो आप इससे निकाल सकते हैं तो दोस्तों printer के बारे में जो भी आपके मन में सवाल होगा वो सभी आपको इसी वीडियो में मिल गया होगा तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल यहाँ पर तक देख लिए तो आप वीडियो को लाइक कर दीजेगा और अभी तक दोस्तों हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe भी कर लिजेगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी next वीडियो में आपको कोई भी सवाल है तो आप हमको question कर सकते हैं comment box में आप पूछ भी सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में